दोस्तों, यह एक पूर्ण जैविक प्रोडक्ट है। एक लाइन में बताएँ तो माइक्रो राजा सभी प्रकार के पौधों की जड़ों को मजबूत करने के लिए प्रयोग किया जाता है। जिस पौधे की जड़ मजबूत है उसे कोई बीमारी नहीं लग सकती। आगे इसके बारे में डिटेल से बताते हैं इस वीडियो में। माइक्रो राजा माइक्रो राजा एक कवक और पादपों की जड़ के मध्य एक संजीवी संबंध होता है। यानी कि माइक्रो राजा पौधे की मित्र फंगस है जो इसकी जड़ों को मजबूत रखती है तथा जरूरत पड़ने पर यह पौधे की मदद करती है। माइक्रोराजा पौधे की जड़ों और मिट्टी के बीच पारंपरिक सहयोग का बनाकर अधिक उपज दे देता है। यह पौधे के लिए विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व जैसे फास्फोरस, नाइट्रोजन और अन्य सूक्ष्म पोषक तत्वों को अवशोषित करने में मदद करता है। यह कवक पौधों द्वारा पानी और पोषक तत्वों के अवशोषण की सुविधा प्रदान करते हैं। पौधे अपनी पत्तियों से शर्करा को भोजन के रूप में कवक तक भेजते हैं। दोस्तों, माइक्रोराजा दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक एक्टोमाइकोराजा, नंबर दो एंडोमाइकोराजा। एक्टोमाइ माइक्रोराजा जब कवक जड़ के चारों ओर मेडल के रूप में स्थित होता है, इसे एक्टोमाइकोराजा कहते हैं। नंबर दो, जब यह जड़ के अंदर प्रविष्ट होकर वृद्धि करता है तो इसे एंडोमाइकोराजा कहते हैं। इसके लाभ क्या हैं? फास्फोरस तथा अन्य पोषक तत्वों के अवशोषण में वृद्धि करता है। दो, जड़ों के तीव्र विकास करता है। भूमि की संरचना में सुधार करता है। जल धारणा अक्षमता में वृद्धि करता है। फसल में कल्ले बढ़ाने में सहायक है। अधिकतम गुणवत्ता युक्त फसल की प्राप्ति होती है। पर्यावरण के लिए वृद्धि सुरक्षित है। मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करता है।
कौन कौन सी फ़सल पर दे सकते हैं? दोस्तों, यह आमतौर पर सभी प्रकार की फ़सलें, कपास, मिर्च, गन्ना, दलहनी फ़सलें, धान, गेहूँ व अन्य अनाज, मसाले, चाय व अन्य बागवानी की फ़सलों जैसे आम, सेब, अंगूर, अमरूद, नींबू व अन्य फ़सलें, आलू व सब्ज़ियाँ वर्गीय फ़सल आदि के लिए उपयुक्त होता है। यानी कि सभी फ़सलों के अंदर दे सकते हैं। इसका प्रयोग क्या है? प्रथम प्रयोग बुआई ओब्लिक रोपाई के साथ चार किलो प्रति एकड़। दूसरा प्रयोग बुआई ओब्लिक रोपाई के 30 से 40 दिन के बाद चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसको दे सकते हैं। इसे मिट्टी में मिला करके अपने खेत में छिड़क सकते हैं या घोल बना करके इसको अपने खेत में दे सकते हैं। रोपाई के समय इसका प्रयोग ज़्यादा अच्छा होता है। खर्चा की बात करें तो यह लगभग 150 से 200 रुपये केजी के हिसाब से बाज़ार में मिल जाता है। धन्यवाद।